Hello everyone, आज हम जानने वाले हैं साथ ऐसे vegetarian food जो की protein के बहुत अच्छे sources है protein हमारे खाने का एक महदवपूर्ण पार्ट है और हमारे खाने में protein इसलिए जरूरी है क्योंकि protein हमारे शरीर में muscle building में मदद करता है आपके muscles को heal करता है, आपके manspatio को मजबूत करता है उसे के साथ ही protein आपका weight loss करने में मदद करता है ठीक मातरा में protein खाने से आपका metabolism ठीक होता है आपका वजन क्वम होने में मदद होती है उसके साथ ही body building में लोग protein का use करता है body building के लिए उनको protein की अवश्यक्ता होती है और हमारे भारत में maximum लोग, maximum population vegetarian है और जो लोग नौन्वेश खाते भी है, वो भी हपते में एक दो बार ही नौन्वेश खाते है तो इसलिए ये जानना जरूरी है कि हमारे रोज के खाने में ऐसे कौन सी चीज़े हम include कर सकते है और specially vegetarian चीज़े जिनमें से हमें भरपूर मातरा में protein मिले और हमारी protein की जो डेली requirement है, वो complete हो सके वीडियो में आगे बड़े, उससे पहले नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर मुरुनाल और इस चैनल पर हम बात करते हैं आपके health के बारे में और आपके fitness के बारे में तो अगर आप भी हमेशा healthy स्वस्थ रहना चाते हैं तो चैनल को subscribe जरूर करिए आप आपके खाने में रोज कौन सी चीज़ यूज़ करते हैं, कौन से पदार्थ यूज़ करते हैं, कि जिससे आपको protein मिलता है ये comment में मुझे जरूर बताइए तो सबसे पहले नमबर पर जो food है, वो है भूना चना 100 gram भूना चने में 22 gram of protein होता है जो कि अगर हम देखा जाए quantity के हिसाब से, तो बहुत ही बढ़िया मादरा में उसमें protein है और भूने चने में जो protein है, उसकी quality wage protein में सबसे अच्छी पाई गई है तो इसलिए भूने चने खाना आपके शहरत के लिए, आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है स्पेशलि अगर snack time पर आपको भूग लगती है, चाय के साथ आपको कोई snack की जरूरत पड़ती है तो भूना चना को आप खा सकते हैं ऐसे time पर अगर आप भूने हुए चने खाते है, तो ट्राई करिए कि आप उसको उनके कवर के साथ ही खाए ताकि प्रोटीन के साथ साथ अच्छी मादरा में फाइबर भी आपको मिलेगा भूने होए चने की powder बनाते हैं, उसको सत्तू कहते है भारत में सत्तू एक बहुत ही popular drink है और बहुत सारे प्रदेशों में इसको पिया जाता है तो सत्तू भी एक बहुत ही अच्छा source है protein का अगर आप सत्तू पिया पसंद करते हैं तो उसको भी आप अपने everyday खाने में इस्तमाल कर सकते हैं उसके साथ ही सत्तू का जो powder है उसको आप पराठे बना सकते हैं उसको आप चीले में यूज़ कर सकते हैं तो इस तरह उसको अलग-अलग पदाल्थों में यूज़ करके आप अपना protein intake बढ़ा सकते हैं उसके बाद दूसरे नबर पर जो पता है वो है दूद एक क्लास दूद में 250 ml जो दूद होता है उसमें 10 gram of protein होता है तो इसलिए अगर आप दूद पसंद करते हैं तो protein के लिए आप दूद भी पी सकते हैं दूद में protein के साथ साथ vitamins भी होता है बहुत vitamin D होता है vitamin C होता है उसके साथ ही उसमें omega 3 calcium भी होता है तो दूद पीने से आपके muscles तो मजबुत होंगे है आपके माश्वेशा मजबुत होंगी लेकिन उसके साथ ही आपके bones भी strong होंगे आपके heart भी अच्छा होगा तो दूद पीना भी आपके शरीर के लिए अच्छा है especially अगर protein के side से हम देखे तो दूद में से आपको अच्छी मातरा में protein मिल जाता है उसके साथ ही दूद से बना हुआ दही उसमें भी अच्छी मातरा में protein होता है और थर्ड नंबर पर जो आता है वो है पनीर पनीर भी दूद से ह दूद की सारी खूबिया पनीर में भी होती है और concentrated मातरा में होती है half cup of paneer अगर आप लेते हैं तो उसमें 12 gram protein होता है तो पनीर भी सबको बहुत पसंद आता है पनीर की सबजिया सबको पसंद होती है तो अगर आपको पनीर पसंद है तो हर रोज आप उसकी सबजिया बना क रखा सकते हैं पनीर के पराठे सबको बहुत अच्छे लगते हैं तो ऐसे अलग अलग तरकार से आप पनीर का यूज कर सकते हैं और अपना protein intake बढ़ा सकते हैं नेक्स जो protein का source है वो है soya bean soya bean एक बहुत ही बढ़िया source है protein का और especially soya chunk भी अगर आप खाते हैं तो वह भी बह 100 gram soya chunks में 50 gram protein रहता है मतलब भरपूर मात्रा में इसमें protein है और यह protein भी बहुत अच्छा protein है तो अगर आप 100 gram protein के chunks की या pro soya nutella को हम कहते हैं उसकी अगर आप सबजी खाते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं उसको powder बना सकते हैं powder बना कर उसको powder पराठे में यूज कर सकते है या फिर आप soya bean के जो दाने होते हैं उनको भी भीगो कर अपने सबजीों में इस्तिमाल कर सकते हैं soya bean में भरपूर मात्रा में protein हैं बहुत सारे लोगों को soya bean से एक doubt रहता है कि क्या soya bean खाने से पुरुषों में estrogen बढ़ेगा क्या उनको man boobs आएंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता है क्योंकि soya bean में estrogen होता है वो phyto estrogen होता है वो बहुत ही mild estrogen है जिसका अगर आपकी शरील पर effect होना है तो उसके लिए आपको बहुत जादा एक किलो देट किलो इतना soya bean एक दिन में खाना पड़ेगा तभी इसका आपकी शरील पर effect हो सकता है तो आप निश्चिंद होक soya bean अपने खाने में इस्तमाल कर सकते है नेक्स जो vegetarian protein का source है वो है दाले दाले सभी प्रकाय की दाले तूर दाल मूंग दाल उड़त दाल मसूर दाल इन सभी दालों में protein होता है लेकिन जब भी आप दाल बनाते है खाने के लिए दाल बनाते है तो ध्यान में रखिए कि दा दाल में ज्यादा पानी मट्टा लिए दाल को थोड़ा concentrated मातरा में खाए ताकि उसके जो protein है उसका आपको लाब मिल सके तो अगर आप half cup दाल खाते है तो उसमें 8 gram protein आपको मिल सकता है लेकिन यही आपको ध्यान रखना होगा कि दाल को ज्यादा water ही मत बनाईए दाल को 8 gram of protein और 16 gram of protein आपको every day उससे मिल सकता है next जो protein का source है वो है green peas मतलब की मतार के दाने तो मतार के दानों में भी बहुत अच्छे मातरा में protein होता है और मतार का जो protein होता है उसको एक complete protein कहा जाता है 2016 में एक छोटी सिस्टरी हुई थी जिसमें ये भी पाया गया कि अगर आप exercise के बाद मतार के दाने खाते हैं पीज खाते हैं तो इससे आपके muscle का जो damage होता है वो repair होने में मदद होती है आपके muscle building में help होती है बहुत सारे जो vegan protein powder market में मिलते हैं उसमें peas का powder ही रहता है तो इसलिए peas को भी अपने खाने में आप include करिए अपने कोई भी सबजियों में आप डाल सकते हैं सुबह के breakfast में आप peas को डाल सकते हैं पीज बहुत versatile है जो कि किसी भी सबसी में आप include कर सकते हैं और अपने protein का दीन का quota आप complete कर सकते हैं और next 7 नंबर पर जो protein का source है जो बहुत ही अच्छा protein का source है वो है pumpkin seeds pumpkin seeds बहुत ही अच्छा source है protein का उसके साथ ही यह बहुत ही अच्छा source है बहुत सारे nutrients का pumpkin seed एक superfood माना गया है क्योंकि इसमें protein के साथ साथ iron है, zinc है, copper है, selenium, magnesium ऐसे बहुत सारे minerals and vitamins है तो pumpkin seed भी आपके health के लिए बहुत ही अच्छे है pumpkin seed को भी आपके खाने में आपके breakfast में एक चमच या दो चमच प्रोड़ pumpkin seed आप ज़रूर ले 20 gram pumpkin seed में 8 gram protein होता है तो 2-3 चमच pumpkin seed आपके breakfast में आपके खाने में आपके smoothie में आपके पराठे में कही पर भी आप include कर सकते है protein अपने खाने में include करना एक बहुत ही अच्छा उपाय है बहुत ही अच्छा way है अपने weight loss करने का अगर आप जानना चाते हैं कि और कौन से कौन से उपाय है जिससे कि आपके weight loss में आपके मोटापा घटाने में मदद होगी तो ये वीडियो आप जरूर देखिए मैं आपको मिलती हूँ इसी वीडियो में